Hi hello everyone, hello my kids, कैसे हो तुम सब? आई होप बेटा बहुत अच्छे से होगे और आई होप सभी ने अपना NEET का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लिया होगा और अपनी तैयारी को बूस्ट अप कर दिया होगा। तो बेटा ठीक है, हम लोग डिस्कस कर रहे थे चैप्टर को locomotion एंड Movement, जिसके अंदर हमने स्ट्रक्चर ऑफ muscles और musclecontraction को डिस्कस कर लिया था। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं muscles के कुछ पार्ट्स और फिर हम आगे डिस्कस करेंगे स्केलेटल सिस्टम को। ठीक है, तो बेटा हमने पढ़ा कि muscles कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और muscles के कॉन्ट्रैक्शन से ही हम अपने बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को क्या करवा पाते हैं, मूव करा सकते हैं। ठीक है, कुछ muscles कैसी थी, वॉलंटरी थी, जो हमारे इच्छा के अनुसार काम करती हैं। कुछ muscles कैसी थी, इनवॉलंटरी थी। ठीक है, जैसे कि Smoothmuscles और cardiacmuscles, इन पर हमारी इच्छा का कोई भी कंट्रोल नहीं होता है। ठीक है, इसीलिए क्या कहते हैं, इनवॉलंटरी। तो हमने डिटेल में स्ट्रक्चर किया skeletalmuscles का और फिर देखा कि लगातार वो muscles क्या कर रही हैं, एटीपी यूज़ कर रही हैं। क्या यूज़ कर रही हैं बेटा, एटीपी यूज़ कर रही हैं। जब हमने देखा कि जब myosin का हेड जा कर के एक्टिन से अटैच हो जा रहा है, समझ पा रहे हो, तो फिर वो क्या हाइड्रोलाइज कर रहा है, एटीपी, और एटीपी हाइड्रोलाइज करके वो क्या करता है, एडीपी और पीआई में उसको तोड़ देता है। ठीक है, तो यहाँ पर बेटा एक क्वेश्चन उठता है कि आखिर ये सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, आखिर ये सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, कहाँ से आ रही है। तो बेटा एक टर्म को तुम याद रखोगे, क्रिएटिन फॉस्फेट। ठीक है, क्रिएटिन फॉस्फेट यही ब्रेक होकर के एनर्जी प्रोवाइड करता है muscles को। ठीक है, समझ पा रहे हो इतनी बात? ठीक है, तो इस टर्म को बेटा तुम बहुत अच्छे से याद रखो क्योंकि ये टर्म बार-बार एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है। दूसरी बात, वाई मसल गेट्स फैटिग, आखिर थक क्यों जाते हैं बेटा, आखिर थक क्यों जाते हैं। ठीक है, जबकि हमने जब cardiacmuscles पढ़ी थी आ, पिछले चैप्टर में, तो हमने क्या देखा कि cardiacmuscles कभी भी थकती नहीं है, लेकिन जो हमारी skeletalmuscles हैं वो थक जाती हैं। जब एक पर्टिकुलर काम तुम एक लिमिट से ज़्यादा काम करवाते रहोगे अपने ऑर्गन से, तो वो क्या होता है, एक टाइम के बाद जवाब दे देता है कि भैया बस अब तुम तो मुझे अपने बिल्कुल कंट्रोल में लिए हुए हो और लगातार कॉन्ट्रैक्शन को ट्रिगर किए जा रहे हो। ठीक है, लेकिन muscles वहाँ पर फैटिग क्यों हो जाता है muscles में, तो बेटा ध्यान दो, जब कोई भी काम लगातार कॉन्टिन्यूसली फास्ट वर्क कर रही है मसल, तो उसको काम करने के लिए ऑक्सीजन की भी तो ज़रूरत है, लगातार कंटिन्यू ऑक्सीजन सप्लाई की भी ज़रूरत है। ठीक है, लेकिन जब बहुत फास्ट, बहुत तेज़ी तेज़ी से काम करना पड़ता है muscles को, तो वहाँ पर क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी होती है। क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी होती है। और ऑक्सीजन की कमी होने के कारण muscles किस पर शिफ्ट करती हैं, एनारोबिक रेस्पिरेशन पर। किस पर शिफ्ट करती है बेटा, एनारोबिक रेस्पिरेशन पर शिफ्ट करती है, एनारोबिक रेस्पिरेशन पर शिफ्ट करेगी। और बेटा जब तुमने सेलुलर रेस्पिरेशन पढ़ा होगा तो तुमने पढ़ा होगा कि जब एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है तो क्या होता है, फर्मेंटेशन स्टार्ट हो जाता है। नॉर्मली पायरुवेट के कितने फेट होते हैं बेटा, थ्री, ठीक है। या तो वो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में जाए या तो फिर लैक्टिक एसिड में जाए, और फिर अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो फिर वो टीसीए साइकिल में जाएगा, ठीक है, टीसीए साइकिल में जाएगा। लेकिन बेटा यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी हो चुकी है, ठीक है, muscles किस पर शिफ्ट कर गई है, एनारोबिक रेस्पिरेशन पर। तो यहाँ पर मसल शिफ्ट करती है लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन पर, ठीक है। पायरुवेट का फेट यहाँ पर क्या हो जाएगा कि वो बेटा बनाने लगेगा लैक्टिक एसिड, ठीक है। और जब लैक्टिक एसिड बनने लगेगा तो क्या होगा, इसका एक्युमुलेशन स्टार्ट होगा muscles में, इसका एक्युमुलेशन स्टार्ट होगा muscles में, एक्युमुलेशन यानी कि इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, accumulation of lactic acid, lactic acid in muscles, ठीक है। तो जब तुमने देखा होगा कि सपोज अगर तुमने नहीं भी इस, इस चीज़ को नोटिस किया है तो ज़रा सा आज करके देखना, लगातार अपने इस हाथ को इस तरीके से मूव कराते जाना और थोड़ा सा ज़्यादा टाइम के लिए, ठीक है। फिर क्या देखोगे कि यहाँ पर एक बर्निंग सेंसेशन आएगा, बर्निंग सेंसेशन आएगा, ठीक है। वो बर्निंग सेंसेशन क्यों आ रहा है, क्योंकि muscles में क्या इकट्ठा होना शुरू हो गया, लैक्टिक एसिड, ठीक है। तो यही लैक्टिक एसिड बेटा रिस्पॉन्सिबल है बर्निंग सेंसेशन के लिए, ठीक है, बर्निंग सेंसेशन, समझ पा रहे हो? तो बताओ बेटा muscles क्यों काम करना बंद कर देती हैं, फैटिग क्यों हो जाता है उसमें, क्योंकि वहाँ पर एक्युमुलेशन स्टार्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड का और muscles को शिफ्ट करना पड़ता है एनारोबिक रेस्पिरेशन पर। तो जब टीसीए नहीं चल पाएगा तो क्या होगा, सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रोडक्शन के लिए कौन सी साइकिल रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, टीसीए साइकिल। समझ पा रहे हो? टीसीए तो चल नहीं पा रहा क्योंकि ऑक्सीजन चाहिए आगे ईटीएस में जाने के लिए, समझ पा रहे हो? तो यहाँ पर एटीपी का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, एटीपी का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, समझ पा रहे हो? और muscles कैसी हो जाएगी बेटा, थक जाएगी और फैटिग माने बेहोश हो जाएगी, तुम्हें जवाब दे देगी। और ज़्यादा देर तक जब दौड़ते रहोगे तो पैरों की मसल फैटिग और तुम धड़ से वहीं गिर पड़ोगे, समझ पा रहे हो इस चीज़ को, ठीक है।
अब आ जाओ बेटा टाइप्स ऑफ muscles फाइबर। आखिर muscles फाइबर कितने टाइप्स के होते हैं? तो पहला रेड मसल फाइबर और दूसरा वाइट मसल फाइबर। अब बात आती है कि आखिर रेड मसल फाइबर रेड क्यों है, आखिर रेड मसल फाइबर रेड क्यों है? क्यों रेड है बेटा? क्योंकि यहाँ पर number of mitochondria, number of mitochondria बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा है, समझ पा रहे हो? और माइटोकॉन्ड्रिया में किसका अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है? वहाँ पर कॉम्प्लेक्सेस में आयरन, ठीक है, ठीक है, आयरन का अमाउंट ज़्यादा है, ठीक है। और आयरन का कलर कैसा बेटा? रेडिश ब्राउन, ठीक है, इसी वजह से इनको कहते हैं रेड मसल फाइबर, ठीक है। अब ध्यान दो, जो रेड मसल फाइबर होते हैं बेटा, वो काम बहुत लंबे समय के लिए करते हैं, ठीक है, धीरे धीरे काम करेंगे और लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए, एक रिदमिक वे में, ठीक है। जैसे जो एथलीट्स होते हैं या फिर जो स्पोर्ट्समैन होते हैं, वो क्या करते हैं कि उनकी मसल जल्दी थकती नहीं है, जल्दी थकती नहीं है, और वो लगातार, जैसे कि एग्जांपल ले लें एथलीट्स का, तो वो लगातार काफ़ी दूर तक दौड़ते चले जाते हैं, ठीक है। जबकि जो नॉर्मल पर्सन है वो क्या करेगा, बहुत जल्दी थक जाएगा, बहुत जल्दी थक जाएगा। तो वहाँ पर क्या है बेटा, वहाँ पर रेड muscles फाइबर्स का अमाउंट ज़्यादा है, समझ पा रहे हो, जिसमें कि माइटोकॉन्ड्रिया ज़्यादा है, माइटोकॉन्ड्रिया ज़्यादा है तो एनर्जी प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, एनर्जी प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो उनको एक कंटिन्यू वे में एनर्जी मिलती रहेगी muscles को और वो काम करती रहेंगी, ठीक है। तो अगर कंपैरेटिवली देखें तो बेटा एक बात सोचो कि जो इंसान बहुत तेज़ी में काम करता है, बहुत तेज़ी में काम करता है, वो एक समय के बाद बहुत जल्दी थक जाएगा, ठीक है। और एक व्यक्ति ऐसा है जो एक रिदमिक वे में धीरे-धीरे अपना काम कर रहा है तो वो कॉन्टिन्यूअस तरीके से करता चला जाएगा, ठीक है। जैसे कि एग्ज़ाम की तैयारी, जब तुम सोचते हो कि हम इस पर्टिकुलर एग्ज़ाम को देंगे या फिर इस पेपर को हम देंगे, इसको क्वालिफाई करेंगे, तो स्टार्टिंग में तो बहुत पढ़ते हो बेटा, बहुत पढ़ते हो, ठीक है, बहुत एकदम से जोश होता है कि मैं पढ़ूंगा, फिर धीरे-धीरे क्या होता है, वो जोश ठंडा होता जाता है, ठीक है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, उनका एक शेड्यूल होता है और उस शेड्यूल को धीरे-धीरे पूरे में क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं और लास्ट तक पढ़ते चलते हैं। उनका आखिर में क्या होता है, सिलेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर बात करो रेड मसल फाइबर की, तो ये एक रिदमिक वे में लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए काम करेंगे, ठीक है। जबकि जो वाइट muscles फाइबर है बेटा, यहाँ पर number of mitochondria, number of mitochondria कैसा होगा बेटा, कंपैरेटिवली कम होगा। दूसरा एक और भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कि जो रेड muscles फाइबर हैं, यहाँ पर मायोग्लोबिन कंटेंट बहुत होता है, मायोग्लोबिन हाई, ठीक है, और यहाँ पर मायोग्लोबिन लो। अब ये क्वेश्चन उठा कि भैया मायोग्लोबिन क्या है, मायोग्लोबिन क्या है? तो बेटा हीमोग्लोबिन पढ़ा था ना, आरबीसी के अंदर क्या है, हीमोग्लोबिन है, जिसके पास क्या है, ऑक्सीजन बाइंडिंग अफिनिटी, समझ पा रहे हो, ऑक्सीजन बाइंडिंग अफिनिटी है। लेकिन हीमोग्लोबिन का ही भाई कौन है, मायोग्लोबिन, और जिसके पास हीमोग्लोबिन के कंपैरिजन में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की अफिनिटी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत कस के पकड़े रखता है ऑक्सीजन को। तो बताओ ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ अप्लाई हुआ, ठीक है। यहाँ पर ऑक्सीजन की ही तो कमी थी बेटा, इसलिए तो थक जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मायोग्लोबिन कंटेंट बहुत ज़्यादा है, ऑक्सीजन को बहुत कस के पकड़े रहेगा, ठीक है, हीमोग्लोबिन के कंपैरिजन में। तो ज़रा से यहाँ पे ध्यान दो, जो रेड मसल फाइबर हैं उनमें मायोग्लोबिन बहुत ज़्यादा है और ऑक्सीजन को कस के पकड़े रहेंगे, कमी नहीं होने देंगे, जिससे कि muscles में फैटेग नहीं होगा मेरे बच्चों, ठीक है, समझ रहे हो इतनी बात। और यहाँ पर मायोग्लोबिन कंटेंट थोड़ा सा लो होगा, इसीलिए ये काम स्टार्ट तो बहुत जल्दी करेंगे, लेकिन जैसे ही ऑक्सीजन की कमी होगी तुरंत ये क्या होंगे, थक जाएंगे, समझ पा रहे हो। तो काम start fast work but for a shorter duration, लेकिन यहाँ पर एक रिदमिक वर्क होगा लेकिन फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर ये टर्म्स को याद रखना, एक तो क्रिएटिन फॉस्फेट यही है सोर्स ऑफ एनर्जी, ठीक है, जो एडीपी और पीआई टूटा, ठीक है, वापस से उसको एटीपी में बदलने के लिए क्रिएटिन फॉस्फेट की ज़रूरत पड़ती है, समझ पा रहे हो। और ये हो गया कॉन्सेप्ट कि मसल क्यों थक जाती हैं। और जैसे कि रेड मसल फाइबर, तो एग्जाम्पल लिख लो, जैसे कि muscles ऑफ एथलीट, एथलीट, ठीक है, या फिर बेटा चील को उड़ते हुए देखा ना, चील को उड़ते हुए देखा है, ठीक है, उसकी फ्लाइट muscles, उसकी फ्लाइट muscles, उसमें भी होता है रेड मसल फाइबर, ठीक है बेटा, फ्लाइट muscles ऑफ काइट, ठीक है। चलो बेटा आगे चलते हैं, अब आ जाते हैं स्केलेटल सिस्टम पर। अब आ जाते हैं बेटा स्केलेटल सिस्टम पर। क्या है स्केलेटल सिस्टम? बड़ा एक फ्रेमवर्क है। क्या है? फ्रेमवर्क जो सपोर्ट करे। क्या करे? सपोर्ट करे। समझ पा रहे हो? जैसे कि जब घर मकान बनते हैं ना, तो सबसे पहले क्या होता है, एक ढांचा तैयार करते हैं, ठीक है, पहले उसमें सरिया बांधते हैं, ऐसे करके सरिया लगाते हैं, फिर उसमें वो मसाला भरते हैं और फाइनली एक खंबा बन जाता है। समझ पा रहे हो? वैसे ही skeleton भी क्या है, एक फ्रेमवर्क है। पहले एक ढांचा बनाया गया, फिर उसके साथ ही सारे ऑर्गन्स को लगाया गया और उसके बाद मिला हमें एक कंप्लीट एनिमल बॉडी। समझ पा रहे हो बेटा? ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर देखो कंसिस्ट ऑफ अ फ्रेमवर्क, एक फ्रेमवर्क है बेटा किसका, bones का और कार्टिलेज का, समझ पा रहे हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो जो बेटा bones हैं वो कैसी हैं, हार्ड हैं, कैसी हैं, हार्ड हैं, और इनमें प्रेजेंट होता है calcium सॉल्ट, ठीक है। क्या प्रेजेंट है, calcium सॉल्ट प्रेजेंट है। जबकि जो कार्टिलेज है बेटा, जो कार्टिलेज है वो थोड़ा सा लचीला होता है। कैसा होता है, लचीला, जिसको बोलते हैं प्लाएबल, प्लाएबल। और इसमें प्रेजेंट होते हैं कॉन्ड्राइटिन साल्ट्स, ठीक है, कॉन्ड्राइटिन साल्ट्स। और सबसे अच्छा एग्जांपल कॉन्ड्राइटिन सल्फेट, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आखिर ये फ्रेमवर्क बॉडी में कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट हो सकता है डिफरेंट ग्रुप ऑफ एनिमल में, ठीक है। तो एक तो एक्सटर्नल बॉडी के बाहर हो सकता है, इंटरनल जैसे कि ह्यूमंस में बॉडी के अंदर skeleton है, और हाइड्रोस्टैटिक, और हाइड्रोस्टैटिक, ठीक है, जो कि फ्लूइड इन्वायरमेंट में काम करेगा, समझ पा रहे हो। तो देखो एक्सटर्नल इंसेक्ट, तो बेटा घर में कॉकरोच सबके होगा, सबके घर में कॉकरोच होगा। तो जरा सा देखना, गौर करना इस बात को, कॉकरोच की बॉडी पे ऊपर से थोड़ा सा हार्ड मटेरियल रहता है, थोड़ा सा हार्ड मटेरियल रहता है, जो कि क्या है, एक्सोस्केलेटन, बॉडी के बाहर skeleton प्रेजेंट है। जैसे कि एग्जाम्पल हो गया इंसेक्ट्स, ठीक है, यहाँ पर skeleton, skeleton present outside the body, outside the body, समझ पा रहे हो बेटा। जबकि इंटरनल जो skeleton या कि जो कि फ्रेमवर्क है वो प्रेजेंट है इनसाइड द बॉडी, ठीक है, skeleton present inside the body, समझ पा रहे हो बेटा। जैसे कि एग्जाम्पल ले लें, अपना ही एग्जाम्पल लेंगे बेटा, ह्यूमन बीइंग्स, समझ पा रहे हो इतनी बात। अब आता है हाइड्रोस्टैटिक skeleton, ठीक है, ये मिलता है बेटा किसमें, किसमें मिलता है, जैसे कि निडेरियंस में, निडेरियंस और एनालिड्स, एनालिड्स में, ठीक है। तो बेसिकली बेटा कितने टाइप्स के हुए, तीन टाइप्स के, जिसमें मेजरली तुम याद रखोगे एक्सटर्नल और याद रखोगे इंटरनल, ठीक है। एक्सटर्नल मतलब बॉडी के बाहर, इंटरनल मतलब बॉडी के अंदर, समझ पा रहे हो इतनी बात। नेक्स्ट पे चलो, अब आ जाते हैं बेटा ह्यूमन skeleton पर। तो जब देखते हैं बेटा कि हमारा कंकाल तंत्र यानी कि स्केलेटल सिस्टम किसका बना है, bones का बना है। किसका बना है? bones का बना है। समझ पा रहे हो? तो सबसे पहले बेटा अगर bones का बना है तो bones को एकदम फुल इज्जत मिलनी चाहिए, फुल इज्जत मिलनी चाहिए बेटा। कितनी bones है ह्यूमन बॉडी में? 206। अब आ जाओ बेटा यहाँ पर ड्रॉ करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ बोन। ठीक है, सभी ड्रॉ करेंगे बेटा, स्ट्रक्चर ऑफ बोन बनाएंगे। ये, ये बनाया हमने स्ट्रक्चर ऑफ बोन। ठीक है, ये बनाया स्ट्रक्चर ऑफ बोन। ठीक है बेटा, सभी साथ साथ में बनाएंगे मेरे। ये बनाई हमने अंदर की लेयर, और इन्हीं दो लेयर्स के बीच में बेटा जो पार्ट दिख रहा है वही बोन का हार्ड पार्ट है। ठीक है, वही बोन का कैसा पार्ट है? हार्ड पार्ट। तो यहाँ पर आ जाओ, बनाएंगे red bone marrow, red bone marrow बनाएंगे। ये, ये बनाया हमने रेड बोन मैरो इधर, और बनाया रेड बोन मैरो इधर। ठीक है, बन गया रेड बोन मैरो बेटा, बन गया, बन गया बेटा, बन गया। अब आ जाओ येलो बोन मैरो पे, बीच में प्रेजेंट है येलो बोन मैरो। ये देखो, this is yellow bone marrow, ये हो गई हमारी येलो बोन मैरो। ठीक है, फिर से आ जाओ, जरा सा यहाँ पे सही कर लेते हैं बेटा अपनी अंदर वाली लाइनिंग। ये, ये हो गया हमारा स्ट्रक्चर बोन का। ठीक है, अब चलो बेटा देखो किस वाली स्ट्रक्चर को, किस लेयर को क्या कहते हैं। तो ये जो सबसे बाहर की लेयर है बेटा, समझ पा रहे हो, ये क्या है? पेरीमाइसियम। क्या है? पेरीमाइसियम है। ठीक है, अंदर जो ब्लू कलर से है ये है एंडोमाइसियम, एंडोमाइसियम। ठीक है, ये जो रेड वाला structure, this is red bone marrow, red bone marrow. Yellow वाला structure, this is yellow bone marrow, yellow bone marrow. ठीक है, और ये भी आपकी रेड बोन मैरो। समझ पा रहे हो बेटा? ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जो रेड बोन मैरो होता है यहाँ पर होता है एरिथ्रोपोइसिस, और एरिथ्रोपोइसिस ना लिख करके हिमेटोपोइसिस लिखो। ठीक है, हीमोपोइसिस, हीमोपोइसिस यानी कि फॉर्मेशन ऑफ ब्लड सेल्स, ठीक है। और बेटा हीमोपोइसिस कब होगी? हीमोपोइसिस तब होगी जब आएगा एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन, और कहाँ से आएगा? किडनी से आएगा, ठीक है। अब जो येलो बोन मैरो है ये क्या है? Storage of fat, storage of fat, समझ पा रहे हो, ठीक है। ये स्टोरेज ऑफ फैट हो गया। अब देखो ज़रा सा ध्यान दो बेटा यहाँ पर कि ये जो पार्ट इतना और ये जो पार्ट इतना, इन दोनों को क्या बोलेंगे? इन दोनों को बोलेंगे एपीफाइसिस, एपीफाइसिस, ये भी एपीफाइसिस, ठीक है, एपीफाइसिस हो गया। दूसरी बात, जो ये बीच का स्ट्रक्चर इतना बचा है ये क्या है? डायाफाइसिस। क्या है बेटा? डायाफाइसिस, या फिर इसी को कहते हैं बोन शाफ्ट, ठीक है, इसी को क्या कहते हैं? बोन शाफ्ट कहते हैं। अब ध्यान दो, हम कहते रहते हैं कि bones बड़ी हार्ड हैं, bones बड़ी हार्ड हैं, तो देखो आखिर कहाँ का पार्ट, कितना पार्ट हार्ड है बेटा। तो देखो ये जो प्रेजेंट है पेरीमाइसियम और एंडोमाइसियम के बीच में इतना पार्ट, ये this is the hard part of the bone, this is the hard part of the bone. और आखिर इसमें क्या होता है, तो ज़रा यहाँ पे देखो कि आखिर इस पार्ट में है क्या, ठीक है। तो देखो यहाँ पर बनाएंगे बेटा थोड़ा सा बड़ा करके, तो ये हमने बनाया एंडोमाइसियम और ये बनाई पेरीमाइसियम, ठीक है, ये हो गई पेरीमाइसियम। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पर एक स्पेशल टाइप्स ऑफ सेल्स बनाएंगे, ऑस्टियोजेनिक सेल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑस्टियोजेनिक सेल्स। दोनों साइड से होंगी बेटा, इधर भी और इधर भी। ये हो गई ऑस्टियोजेनिक सेल्स, ठीक है। ऑस्टियोजेनिक सेल्स के बाद बनाएंगे दूसरी सेल्स, ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स, ठीक है, ऑस्टियोब्लास्ट सेल। आपको ये नहीं बोलेगा कि ये ब्लास्ट करेंगी, ब्लास्ट नहीं करेंगी, ये करेंगी ऑस्टियोसाइट्स का फॉर्मेशन, ठीक है, ऑस्टियोब्लास्ट सेल बना ली। अब ये क्या करेंगी, जो ऑस्टियोब्लास्ट है बेटा, ये खूब सारा मैट्रिक्स सिक्रीट करेंगी। क्या करेंगी? खूब सारा मैट्रिक्स सिक्रीट करेंगी और बनाएंगी फ्लूइड फिल्ड कैविटी, लैक्यूना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लैक्यूना, ठीक है, एक बनाया, अब यहाँ पर दूसरा, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दो, जो ये फ्लूइड फील्ड कैविटी ऑस्टियोब्लास्ट ने बनाई खूब सारा मैट्रिक्स सिक्रीट करके, यहीं पर क्या होगा, यहीं पर क्या होगा, यहीं पर प्रेजेंट होंगी बोन सेल जिनको कहते हैं ऑस्टियोसाइट्स। और ऑस्टियोसाइट्स का स्ट्रक्चर कैसा, स्टार शेप्ड, ठीक है, ये, ये इसी के अंदर प्रेजेंट हैं ऑस्टियोसाइट्स। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो बेटा? ध्यान देना इस चीज़ पर। यहाँ पर भी ये ऑस्टियोसाइट्स, ये ऑस्टियोसाइट्स बनाई हमने, ठीक है। अब देखो, अब एक चीज़ देखो कि यहाँ पर ये एक कैनाल दिख रही है, ये एक कैनाल दिख रही है, ठीक है, समझ पा रहे हो। और बाकी हम देखते हैं कि एक कैनाल इन दोनों को आपस में जोड़ेगी, ये इन दोनों को आपस में जोड़ेगी बेटा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले ये क्या हो गया, एंडोमाइसियम, एंडोमाइसियम हो गई। ये क्या हो गया, ऑस्टियोजेनिक सेल्स, ऑस्टियोजेनिक सेल्स हो गई। ये क्या हो गई, ऑस्टियोब्लास्ट हो गई, ठीक है। और ये क्या हो गया, यहाँ पे लिख लेते हैं, अच्छा इधर ही लिख लेते हैं, ये हो गया पेरीमाइसियम, ठीक है। अब देखो ये जो एक कैनाल दिख रही है, ये कैनाल, ये है बेटा हेवर्जन कैनाल, हेवर्जन कैनाल। और ये जो जोड़ रही है, ये जो दो कैनाल्स को जोड़ रही है, ये है वॉकमान्स कैनाल, ठीक है बेटा। इतनी बात समझ पा रहे हो? क्या तुम्हें स्ट्रक्चर ऑफ बोन क्लियर है? क्या तुम्हें स्ट्रक्चर ऑफ बोन क्लियर है बेटा? ठीक है, ठीक है। तो चलो बेटा चलते हैं नेक्स्ट पे। ये है एक्चुअल स्ट्रक्चर ऑफ बोन। अब आ जाओ skeleton पर। तो बेटा जब हम बात करते हैं ह्यूमन skeleton की, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ह्यूमन skeleton बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड है। कितने पार्ट्स में? दो पार्ट्स में। पहला हमारा एक्सियल skeleton और दूसरा हो जाएगा अपेंडिकुलर skeleton. समझ पा रहे हो? एक्सियल skeleton का मतलब क्या है? जो तुम्हारी बॉडी की एक्सिस पर है, ठीक है, एक्सिस पर है, यानी कि ये यहाँ से चलेंगे, यहाँ से चलेंगे, और पीछे की तरफ, या फिर यहाँ से चलेंगे पीछे की तरफ और जो बॉडी के दोनों साइड्स में प्रेजेंट है, समझ पा रहे हो। जैसे कि यहाँ पर हो गया तुम्हारा skull, skull, फिर हो गई रिब्स, वर्टिब्रल कॉलम, स्टर्नम, समझ पा रहे हो। skull में जैसे कि फेशियल bones, जैसे कि क्रेनियल bones, ठीक है, और ईयर ऑसिकल्स और ये हाइऑइड बोन, ये सभी किस में आ जाएंगे, एक्सियल skeleton में। और जब हम आएंगे अपेंडिकुलर पर, तब हम वहाँ पर देखेंगे कि जितने भी गर्डल्स हैं, जैसे कि पेल्विक गर्डल, पेक्टोरल गर्डल और हमारे जो लिम्ब bones हैं, वो सभी किस में आ जाएंगे, अपेंडिकुलर skeleton में। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो? तो यहाँ पे देखो बेटा, जो एक्सियल skeleton है, यहाँ पर हम पढ़ेंगे skull, क्या पढ़ेंगे, skull. दूसरा क्या पढ़ेंगे, skull के बाद आ जाओ, skull के बाद आ जाओ, जैसे कि वर्टिब्रल कॉलम, कॉलम, ठीक है, हाँ। तीसरा जैसे कि रिब्स, तीसरा जैसे कि रिब्स हो गया, स्टर्नम हो गई, और क्या हो गया, पांचवा हो गई आपकी हाइऑइड, ठीक है, और जितनी भी ईयर bones हैं, ठीक है, ईयर bones, ये सभी किस में आ जाएंगे बेटा, ये आ जाएंगे एक्सियल skeleton में। और पूरी की पूरी बेटा जो 206 हड्डियां हैं उसमें से जो 80 bones हैं वो किस में हैं, एक्सियल में है। बाकी की 126 किस में है, अपेंडिकुलर में। समझ पा रहे हो इस चीज़ को? तो यहाँ पर गर्डल्स पढ़ेंगे, गर्डल्स जिसमें कि पेक्टोरल गर्डल और पेल्विक गर्डल, ठीक है। अब पेल्विक गर्डल, पेल्विक गर्डल, ठीक है। अब गर्डल्स हो गए, उसके बाद पढ़ेंगे लिम्ब bones, उसके बाद लिम्ब bones, और लिम्ब bones में बेटा फॉर लिम्ब की, फॉर लिम्ब की और हाइंड लिम्ब की, ठीक है। समझ पा रहे हो इस चीज़ को? तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर हो गया जहाँ पे हमने इंट्रोडक्शन में देखा कि हम एक्सियल में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और अपेंडिकुलर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, समझ पा रहे हो? तो चलो जरा एक्सियल पे देखते हैं। अब आ जाओ नंबर 1 skull, ठीक है। skull में कितनी bones है बेटा, 22। कितनी है, 22, जिसमें से कि 8 तो क्रेनियल हो गई और फेशियल कितनी हो गई, 14, ठीक है। फेशियल कितनी हो गई, 14 हो गई। तो ज़रा सा यहाँ पे स्पेस बना लिया जाए, स्पेस बना लिया जाए बेटा, जिससे कि हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, अब आ जाओ क्रेनियल bones पर पहले आते हैं, क्रेनियल bones पर पहले आते हैं। और यहाँ पे देखो, तो देखो सबसे पहले बेटा याद करो यहाँ पर ब्रेन को। किसको याद करना है? ब्रेन को। और ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट सेरेब्रम, ठीक है। और सेरेब्रम के four major lobes, frontal, parietal, temporal और ऑसिपिटल, ठीक है। तो देखो उसी के नाम से है ना बेटा, बिल्कुल उसी के नाम से, जो सेरेब्रम की फ्रंटल लोब होगी उसको प्रोटेक्ट कर रही है कौन सी क्रेनियल बोन? फ्रंटल। जो वहाँ पर पराइटल लोब होगी उसको प्रोटेक्ट कर रही है पराइटल बोन। टेम्पोरल वाली टेम्पोरल लोब को प्रोटेक्ट करेगी और ऑसिपिटल वाली ऑसिपिटल लोब को प्रोटेक्ट करेगी, ठीक है। समझ पा रहे हो इतनी बात? तो देखो यहाँ पर एक तो काम हो गया प्रोटेक्शन का। अब आ जाओ जो फ्रंटल बोन है, तो देखो ये है ना पूरा फ्रंटल बोन का पार्ट, ये यही है ना। तो देखो यहाँ पर जो आई सॉकेट है, जो क्या है आई सॉकेट, इसका अपर पार्ट कौन बना रहा है? आई सॉकेट, मतलब जहाँ पर आईज प्रेजेंट हैं, इसका अपर पार्ट यानी कि ऊपर वाला पार्ट कौन बना रहा है? फ्रंटल बोन बना रही है, ठीक है। तो जो फ्रंटल बोन है बेटा, ये क्या करेगी? ये फॉर्मेशन करेगी, formation of upper eye socket, ठीक है। अपर आई सॉकेट बनाया। दूसरा ये जो तुम्हारा माथा है, जो फॉरहेड है, फॉर्मेशन ऑफ फॉरहेड, माथा बनाएगी, ठीक है। दूसरा ये प्रोटेक्शन करेगी, ये करेगी प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन किसका करेगी? ऑफ फ्रंटल लोब, किसकी? सेरेब्रम की। समझ पा रहे हो इतनी बात? ठीक है। तो ये बात हुई किसकी? फ्रंटल बोन की। अब आ जाओ पैराइटल पर, अब आ जाओ पैराइटल पर। तो पैराइटल क्या करने वाला है? पैराइटल करेगा प्रोटेक्शन कौन सी लोब का बेटा? प्रोटेक्शन किस लोब का? ऑफ पराइटल लोब, ठीक है, पराइटल लोब। दूसरी बात, जब सर में दर्द होता है ना, सर में दर्द होता है ना, तो ये, ये सारा पेन यहीं पर है बेटा, किस में? पराइटल लोब में, समझ पा रहे हो? और जब पराइटल यहाँ पर लोब में पेन होता है तो फीलिंग कहाँ पे आएगी? पराइटल बोन में, ठीक है। अब आ जाओ टेम्पोरल पर, अब आ जाओ टेम्पोरल पर, ठीक है। टेम्पोरल में यहाँ पर देखो प्रोटेक्शन करेगा टेम्पोरल लोब का, साथ ही साथ में इसी में प्रेजेंट होते हैं ईयर स्ट्रक्चर्स। तुम्हारे कान जो है ना वो टेम्पोरल बोन में ही धसे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोटेक्शन ऑफ टेम्पोरल लोब, ठीक है, टेम्पोरल लोब को प्रोटेक्ट करेंगे। साथ ही साथ यहीं पर प्रेजेंट है कौन? ईयर स्ट्रक्चर्स, ईयर स्ट्रक्चर्स, ठीक है, ईयर स्ट्रक्चर प्रेजेंट हो गए। अब आ जाओ बेटा इंपॉर्टेंट, जो कि ऑसिपिटल। ऑसिपिटल इज इम्पॉर्टेंट। क्यों इंपॉर्टेंट? तो देखो यहाँ पर पहला फंक्शन इसका लिखेंगे ज़रा सा कि ये कर रही है प्रोटेक्ट ऑसिपिटल लोब को, ऑसिपिटल लोब को। उसी के साथ साथ ये प्रोटेक्ट करती है हमारे सेरिबेलम को, occipital lobe and cerebellum, cerebellum, ठीक है। सेरिबेलम समझते हो ना, जो पार्ट किसका था? हाइंड ब्रेन का, ठीक है। तो यहाँ पर सेरिबेलम का प्रोटेक्शन हो गया। अब बेटा ध्यान दो जरा सा, सब अपने पीछे से यहाँ पे फील करेंगे, जरा सा फील करेंगे। यहाँ पे दो एकदम उठे हुए गोले जैसे दिखाई देंगे। यहाँ पे हड्डियों का ऐसा लग रहा है कि दो गोले जैसे उठे हुए हैं, ठीक है। सब फील करेंगे एक साथ। तो देखो, तो ये जो दो गोले तुम्हें दिखाई दे रहे हैं ये है कॉन्डाइल्स। क्या है बेटा? कॉन्डाइल्स। या फिर ये कौन सी बोन में है? ऑसिपिटल बोन में है ना, तो क्या बोलेंगे? ऑसिपिटल कॉन्डाइल्स, ठीक है। यहीं पर है बेटा टू कॉन्डाइल्स, ठीक है, दो कॉन्डाइल्स हैं। अब आखिर क्या मतलब है भैया, क्यों पढ़ रहे हैं कॉन्डाइल्स को? तो देखो ये जो दो कॉन्डाइल्स हैं हमारे ऑसिपिटल बोन में, इसी वजह से क्या कहते हैं कि जो हमारा skull है वो कैसा है? डाइकॉन्डाइलिक। और डाइकॉन्डाइलिक skull कैसा है? जो कि तुम्हें Movement अलाउ करता है 180 डिग्री का, कि तुम अपनी गर्दन ये ऐसे घुमा सकते हो, ये ऐसे घुमा सकते हो, बस इससे ज़्यादा बिना बॉडी को मूव किए तुम पीछे नहीं देख सकते बच्चों, ठीक है। बॉडी मूव किए बस इतना देख सकते हो और इतना देख सकते हो। अगर इससे पीछे घूमना है तो फिर तुम्हें बॉडी को मूव कराना पड़ेगा, तभी उधर देख पाओगे। समझ पा रहे हो? तो जो डाइकॉन्डाइलिक skull है वो क्या करता है, वो क्या करता है बच्चों? ये अलाउ करता है, allow 180 degree movement of head, movement. समझ पा रहे हो? समझ पा रहे हो? अब ज़रा सा यहाँ पर दो चार बातें सुन लो बेटा। देखो यहाँ पर बात हो गई डाइकॉन्डाइलिक की। अगर skull मोनोकॉन्डाइलिक है, सिर्फ एक ही कॉन्डाइल है, तो वो जैसे कि बर्ड्स, जैसे कि चिड़ियाँ, वो क्या करती हैं, इधर भी देख लिया, इधर भी देख लिया, पीछे तक घूम गया उनका सर, तो उनके कितने कॉन्डाइल्स हैं? एक मोनोकॉन्डाइलिक skull, किसका? बर्ड्स का, ठीक है। अब देखो जो स्नेक्स होते हैं ना बेटा, वो अपना सर ऐसे ऐसे मूव नहीं कर सकते। उनको जैसे कि ऐसे होता है ना बेटा, ऐसे होता है ना, तुम बनाते रहते होगे, मुझे पता है तुम बनाते रहते होगे ये शेप। तो देखो इस तरीके से पूरा बॉडी मूव करके इधर देखेंगे, पूरा बॉडी मूव करके इधर देखेंगे। कभी कोई ऐसा सांप देखा जो यहाँ तक खड़ा रहे और फिर अपना गर्दन घुमा ले? नहीं, पूरा बॉडी मूव करता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके skull में कितने कॉन्डाइल्स हैं? तीन कॉन्डाइल्स हैं, यानी कि ट्राई कॉन्डाइलिक skull. समझ पा रहे हो? तो बेटा ट्राई कॉन्डाइलिक skull Movement नहीं हो सकता, डाइकॉन्डाइलिक skull 180 डिग्री पर ही मूव कर सकते हैं और मोनोकॉन्डाइलिक पूरा चारों तरफ देख सकते हैं। समझ पा रहे हो? तो तुम अपना याद रखो कि कैसा है, दो कॉन्डाइल्स हैं, डाइकॉन्डाइलिक। दूसरी बात, अब यहाँ पर देखो, देखो ये कॉन्डाइल्स मान लो बेटा, दो कॉन्डाइल्स हैं, ठीक है। <coughs> अब हम कहते हैं कि जो हमारा वर्टिब्रल कॉलम है वो यहाँ पर जुड़ा हुआ है, पीछे यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो भैया आखिर कहाँ जुड़ा है, आखिर कहाँ जुड़ा है? तो यहाँ पर जो हमारी सर्वाइकल वर्टिब्री है, आगे बताएंगे, जहाँ से वर्टिब्रल कॉलम शुरू होता है वहाँ पर कहते हैं सात वर्टिब्री को सर्वाइकल वर्टिब्री। तो जो पहली सर्वाइकल वर्टिब्री है सी वन, वो यहाँ पर बनाती है जॉइंट्स इन दोनों कॉन्डाइल्स के साथ, इन दोनों कॉन्डाइल्स के साथ। समझ पा रहे हो? और इस जॉइंट्स को कहते हैं बेटा कॉन्डिलॉइड जॉइंट, ठीक है, कॉन्डिलॉइड जॉइंट। समझ पा रहे हो? तो जो तुम ऐसे ऐसे करते हो ना कि नो, नहीं, किसी ने कुछ पूछा और तुम्हें बताने का मन नहीं है तो तुम कहते हो नो नो, ठीक है। या फिर किसी ने कुछ पूछा तो तुम कहते हो हाँ मुझे बताना है, यस, खाना खाया, यस, ठीक है। तो ये जो नो वाला Movement है, ये जो नो वाला Movement है वो कौन अलाउ करता है? कॉन्डिलॉइड जॉइंट, ठीक है। इसी के नीचे बेटा दूसरी सर्वाइकल वर्टिब्री सी टू, और यहाँ पर एक जॉइंट, इस जॉइंट का नाम पिवट जॉइंट, पिवट जॉइंट। समझ पा रहे हो? अब ये क्या कहेगा, किसी ने तुमसे पूछा कि बेटा तुम्हें घूमने चलना है तो तुम लपक के बोले यस, ठीक है। तो ये जो Movement है ये कौन अलाउ कर रहा है? दिस जॉइंट. समझ पा रहे हो इतनी बात, इतनी बात समझ पा रहे हो? तो चलो ज़रा सा देखो, अब यहाँ पर ऑसिपिटल में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, यहीं पर प्रेजेंट होता है एक होल, एक होल जिससे कि होकर निकलती है कौन? स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। हम बोलते रहते हैं ना बेटा कि ब्रेन से ही कंटिन्यू होकर के बनती है स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड हाइंड ब्रेन नीचे की तरफ कंटिन्यू होकर के बनाता है स्पाइनल कॉर्ड। और दूसरी तरफ हम ये भी कह रहे हैं कि जो हमारा पूरा ब्रेन है वो क्रेनियल बोन से प्रोटेक्टेड है। तो भैया स्पाइनल कॉर्ड कहाँ से निकली, स्पाइनल कॉर्ड कहाँ से निकली? तो यहीं पर ऑसिपिटल बोन में ही वो रास्ता है जहाँ से होकर स्पाइनल कॉर्ड एंट्री करती है वर्टिब्रल कॉलम में। समझ पा रहे हो? इस रास्ते का क्या नाम है बेटा? फोरामेन मैग्नम, ठीक है।
फोरामेन मैग्नम, ठीक है। यहीं से एंट्री लेती है स्पाइनल कॉर्ड। कहाँ? Entry of spinal cord in vertebral column, vertebral column, ठीक है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है बेटा? क्या फ्रंटल, पैराइटल, टेम्पोरल और ऑसिपिटल का इंपॉर्टेंस तुम्हें समझ में आया? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। अब इधर आ जाओ, स्फेनॉइड और इथमॉइड, ठीक है। स्फेनॉइड बोन में ध्यान रखो, इसका इंपॉर्टेंस है, यहाँ पर इधर लिखते हैं, स्फेनॉइड बोन में एक कैविटी है सेला टर्शिका नाम से, जिसमें क्या प्रेजेंट है, तुम्हारी पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, has a cavity, has a cavity. इसमें कैविटी का नाम क्या है, सेला टर्शिका, सेला टर्शिका। और सेला टर्शिका में कौन है बेटा, पिट्यूटरी है, <coughs> ठीक है, पिट्यूटरी है, समझ पा रहे हो। और फिर आ जाती है हमारी दूसरी bones, ये इथमॉइड। इथमॉइड ये कहाँ है, ये दोनों आँखों के बीच में है, प्रेजेंट बिटवीन आईज। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो? ठीक है बेटा, क्या इतनी बात क्लियर है सबको? तो चलो ज़रा नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो इतनी क्लियर है तो ज़रा इधर आ जाओ, अब इसको रफ कर लें बेटा, जिससे कि हम फेशियल bones भी पढ़ सकते हैं और तुमको ये सारा कुछ लिखना है रफ करने से पहले मेरे, ठीक है। अब हमने इतना रफ किया और अब हम आ जाएंगे फेशियल bones पर, ठीक है। तो चलो बेटा आ जाओ, आ जाओ बेटा। नेज़ल बोन, ठीक है, नेज़ल बोन, नेज़ल से ही क्या पता चल रहा है कि नाक के बारे में बात हो रही है। किसके बारे में बेटा बात हो रही है? नाक के बारे में। नेज़ल bones नाक में, नाक में प्रेजेंट है और क्या बनाती है, जो ये नेज़ल ब्रिज है इसका फॉर्मेशन करती है, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ नेज़ल ब्रिज, ठीक है, नेज़ल ब्रिज का फॉर्मेशन करती है। फिर आ जाओ लैक्राइमल। लैक्राइमल मतलब बेटा आंसू आना, क्या मतलब? आंसू आना, ठीक है। तो लैक्राइमल बोन यहाँ पर प्रेजेंट है, जिसमें कि प्रेजेंट होती है लैक्राइमल डक्ट, ठीक है। यहाँ पर क्या है? लैक्राइमल डक्ट इज प्रेजेंट, और यही है सबसे स्मॉलेस्ट फेशियल बोन, ठीक है। अब आ जाओ इंफीरियर नेजल कॉन्के, ठीक है। इन्हीं को क्या कहते हैं बेटा? टर्मिनल्स कहते हैं। जब रेस्पिरेशन पढ़ रहे थे तो बताया था कि टर्मिनल्स क्या काम करते हैं, वार्मिंग अप द एयर, ठीक है, वार्म अप द एयर।
Warm up the air. कितनी गर्म करेंगे बेटा? गर्म करते ही चले जाएंगे, हीटर लगा हुआ है, नहीं, इतनी वार्म अप करेंगे कि तुम्हारे बॉडी टेम्परेचर के बराबर में जो एयर तुमने इनहेल की है वहाँ तक पहुँच जाए, ठीक है। अब आ जाओ मैक्सिला। मैक्सिला क्या है? Maxilla, maxilla is upper jaw, upper jaw, ठीक है, अपर जॉ है और अपर जॉ कभी भी मूव नहीं कर सकता, ठीक है, इमूवेबल, इमूवेबल जॉ है, ठीक है। अब आ जाओ मैंडिबल। मैंडिबल क्या है? लोअर जॉ, नीचे वाला जॉ। ये कैसा है? मूवेबल है, मूव कर सकता है। नहीं किया है तो आज सब करके देखेंगे कि अगर नीचे वाला जबड़ा पकड़ लो तो तुम ना बोल सकते हो, ना मुंह खोल सकते हो, ना खा सकते हो, ठीक है। जो मूव कर रहा है वो हमेशा कौन है? ये वाला जॉ, नीचे वाला, ठीक है। अब वोमर पे आ जाओ, अब वोमर पे आ जाओ। वोमर क्या करेगा? वोमर क्या करेगा? बनाएगा नेजल सेप्टम, ठीक है, formation of nasal septum, of nasal septum बिल्कुल आगे प्रेजेंट है बेटा। नेजल सेप्टम का फॉर्मेशन कर रही है यहाँ पर, यहाँ पर ये ट्रायंगुलर बोन, ठीक है। वोमर क्या कर रही है? फॉर्मेशन ऑफ नेजल सेप्टम, ठीक है। अब आ जाओ जाइगोमेटिक। जाइगोमेटिक क्या है? चीक बोन, चीक बोन, ठीक है। ये लोगों के ये निकले रहते हैं ना, ये ऐसे, ये हंसते हैं ये, ठीक है। तो ये जो बोन है ये कौन सी है? जाइगोमेटिक। क्या बोलते हैं? चीक बोन, ठीक है। क्या बोलते हैं बेटा? Cheek bone. अब देखो पैलेंटाइन पे आ जाओ। अब पैलेंटाइन क्या है? ये जैसे कि अभी इधर पढ़ा कि ऊपर का आई सॉकेट तो कौन बना रहा है? फ्रंटल। कौन बना रहा है? फ्रंटल। किसका पार्ट? क्रेनियल का। लेकिन आई सॉकेट का नीचे वाला पार्ट कौन बनाएगा बेटा? तो वो बनाएगी पैलेंटाइन, जो किसका पार्ट है? फेशियल बोन का, ठीक है। Formation of, formation of lower eye socket, lower eye socket. क्या इतनी बात समझ में आ रही है बेटा? ठीक है। एक एक फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी bones का। <coughs> और यहाँ पर तुम नंबर भी याद रखोगे सभी bones के कि कितने हैं, ठीक है। तो नेजल बोन कितनी है बेटा? दो है, लेक्राइमल भी दो, इंफेरियर टर्बिनल्स भी दो है, मैक्सिला दो है, मैंडिबल एक है, वोमर भी एक है और जाइगोमेटिक दो, पैलेंटाइन दो। सभी को मिला दो तो कितनी हो जाएंगी? फोर्टीन। और यहाँ पर भी फ्रंटल वन, पराइटल टू, टेम्पोरल भी दो, ऑसिपिटल एक, इथमॉइड एक और स्फेनॉइड एक, ठीक है। क्या बात समझ पा रहे हो बेटा? ठीक है, तो देखो कितनी हो गई टोटल, 1 2 3 4 5 6 7 8, कितनी हो गई? 8, ठीक है। तो देखो एक एक लाइन में सबकी इंपॉर्टेंस याद रखो बेटा। और यहाँ पर ऑसिपिटल और स्फेनॉइड को तुम्हें याद रखना है, क्योंकि यहाँ पर फोरामेन मैग्नम और सेला टर्शिका से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, समझ पा रहे हो? तो चलो बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं। अब आ जाओ ईयर bones, ईयर bones, ठीक है। तो जो सबसे पहली बाहर से अंदर की तरफ चलेंगे तो सबसे पहली जो ईयर बोन मिलेगी वो कौन है? मैलियस, ठीक है। फिर बीच में है इंकस, और फिर सबसे लास्ट में स्टेप्स। और बॉडी की बेटा सबसे छोटी हड्डी है कौन? स्टेप्स, ठीक है। तो जो भी ईयर bones हैं इन्हें ईयर ऑसिकल्स भी कहते हैं, और इनका फंक्शन क्या होता है? Amplification of the sound waves, ठीक है। तुमने जो भी सुना उसके बाद साउंड वेव आई और फिर यहाँ पर इन bones के थ्रू होकर के अंदर जाती है, ठीक है। तो ये bones एक दूसरे पर एक धक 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 इस तरीके से क्या करती हैं, एम्प्लीफिकेशन करते हैं किसका? साउंड वेव्स का, ठीक है। तो इनका फंक्शन है बेटा एम्प्लीफिकेशन ऑफ साउंड, ठीक है, एम्प्लीफिकेशन ऑफ साउंड्स। अब आ जाती है हाइऑइड, ये हाइऑइड, यहाँ पर <coughs> हाइऑइड बोन कितनी है बेटा? 1। यहाँ पर देखो ईयर बोन 6 लिखी है, यहाँ पर बोला कि 3 ही है, कंफ्यूज नहीं होने का, 3 इस कान में होंगे बेटा, 3 इस कान में होंगे, कंफ्यूज नहीं होने का। हाइऑइड एक है और बॉडी की एकमात्र ऐसी हड्डी जो किसी दूसरी बोन के साथ आर्टिकुलेट नहीं करती है बच्चों, ठीक है। It is the bone which does not articulate, मतलब किसी से रिश्ता नहीं रखेंगे, अपन अकेले रहेंगे बेटा, ठीक है। आर्टिकुलेट विद अनदर बोन, ठीक है, विद अनदर बोन, याद रखोगे हाइऑइड को, ठीक है, हाइऑइड को याद रखना है। नेक्स्ट पे चलो बेटा, अब आ जाते हैं वर्टिब्रल कॉलम, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी सी वन और सी टू देखा था ना पीछे, तो वही ये जो 7 सर्वाइकल वर्टिब्री हैं, ये जो 7 सर्वाइकल वर्टिब्री हैं, ये कितनी? सी सर्वाइकल वर्टिब्री कितनी है? 7 है। फिर उससे नीचे 12 वर्टिब्री, कौन सी? टी ट्वेल्व। फिर लंबार बेटा पाँच, ठीक है। और सैक्रल पहले पाँच होती हैं, फ्यूज होकर एक बना लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एस फाइव भी हो सकता है और एस वन भी हो सकता है, कंफ्यूज मत होना बेटा, ठीक है। फिर यहाँ पर कॉक्सिक्स पहले चार होती हैं और फिर फ्यूज होकर के एक बना लगती लेती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी फोर भी हो सकता है और सी वन भी हो सकता है, समझ पा रहे हो। तो देखो सर्वाइकल वर्टिब्री, ठीक है, सबसे पहली इधर आ जाओ, पहली सर्वाइकल, ठीक है, कितनी होगी बेटा? सेवन। दूसरी कौन सी? थोरेसिक, थोरेसिक वर्टिब्री कितनी होंगी? ट्वेल्व होंगी, ठीक है। तीसरी कौन सी है? लंबार वर्टिब्री, ये कितनी है? पाँच है। अब ध्यान दो, जितनी भी बेटा तुम्हारी ट्वेल्व पेयर्स ऑफ रिब्स हैं वो इन्हीं बारह थोरेसिक वर्टिब्री से दोनों तरफ से ओरिजिनेट होंगी या फिर वहाँ पर जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है। ओरिजिनेट तो नहीं कह सकते क्योंकि वहाँ से उगती थोड़ी ना है, ठीक है। देखो थोरेसिक वर्टिब्री से क्या होगा? पसलियाँ जुड़ी रहेंगी, एक वर्टिब्री से एक इधर एक इधर, तो क्या कह देंगे? वन पेयर, ठीक है। अब लंबार कितनी है? पाँच। तो देखो बॉडी का पूरा वेट जो कैरी कर रहा है, बॉडी का पूरा वेट जो कैरी कर रहा है वो कौन है? लंबार। तो देखो जब तुम ज़्यादा देर तक खड़े रहते हो तो ये जहाँ पर हमारी पीठ का ये हिस्सा है, देखो ये हिस्सा, ये जहाँ से ये इस तरीके का कर्व आता है, ठीक है, यहीं पर बेटा दर्द होता है, यहीं पर दर्द होता है। क्यों? क्योंकि तुम बहुत देर तक खड़े रहे हो और बॉडी का वेट, अ, को कैरी करने वाली कौन सी वर्टिब्री है? वो है लंबार। और इसी वजह से ये पूरे वर्टिब्रल कॉलम में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वर्टिब्री होती है, ठीक है, स्ट्रॉन्गेस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि ये कैरी करती है होल बॉडी वेट को। समझ पा रहे हो बेटा? ठीक है, तो अब आ जाओ, तीन नंबर तो लंबार हो गया, अब फोर्थ नंबर पे चलेंगे। <coughs> फोर्थ पे आ जाओ। फोर्थ कौन सा था? सैक्रम, ठीक है, या फिर सैक्रल भी बोलते हैं, सैक्रल, ठीक है। सैक्रल कितनी है? पहले तो पांच होंगी लेकिन बाद में फ्यूज होकर एक, और फिर लास्ट कॉक्सिक्स, ये भी पहले चार होंगी फिर फ्यूज होकर एक। तो जब तुम इनको जोड़ोगे बेटा तो आंसर कितना आएगा? ट्वेंटी सिक्स। और यही जब फ्यूज ना हुई हो तो फिर आंसर थर्टी थ्री आएगा, ठीक है। इनिशियल स्टेज में थर्टी थ्री होती हैं जो कि फ्यूज होकर के कितनी बनाती हैं, ट्वेंटी सिक्स बनाती हैं। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो बेटा? ठीक है, तो ये है वर्टिब्रल कॉलम। और यहाँ पर देखो जितनी थोरेसिक वर्टिब्री हैं वहाँ से रिब्स जुड़ी होंगी और साथ में मिलकर के क्या बनाएंगी, एक बास्केट बनाएंगी जिसके अंदर सारे थोरेसिक ऑर्गन्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। और सर्वाइकल नेक रीजन में प्रेजेंट है, नेक वर्टिब्री भी कहते हैं, लिख ही लो यहाँ पर, नेक वर्टिब्री भी कहते हैं, वर्टिब्री भी कहते हैं। और याद रखोगे कि स्ट्रॉन्गेस्ट कौन है, लंबार। तो चलो बेटा नेक्स्ट पे, ठीक है, यहाँ पर आ जाओ, रिब्स के बारे में बात करते हैं। रिब्स के बारे में बात करते हैं। कितने पेयर्स हैं बेटा, ट्वेल्व पेयर्स, ठीक है, ट्वेल्व पेयर्स। लेकिन यहाँ पर ज़रा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, तो आओ ज़रा, जो पहला है जुड़ रहा है स्टर्नम से, दूसरा भी स्टर्नम से जुड़ रहा है, तीसरा भी स्टर्नम से जुड़ रहा है, चौथा भी स्टर्नम से, पांचवा भी, छठा भी और सातवां भी, ठीक है। यानी कि सात पसलियां इधर से और सात इधर से डायरेक्ट कांटेक्ट बना रहे हैं स्टर्नम के साथ, ठीक है। किसके साथ बना रहे हैं बेटा, स्टर्नम के साथ। देखो one two three four five six seven, one two three four five six seven, ठीक है। अब हम यहाँ पर स्टर्नम को भी ड्रॉ कर लें। ये, ये है स्टर्नम, जिसको चेस्ट बोन भी कहते हैं बेटा, जो कि आगे की तरफ प्रेजेंट है। ये हो गई स्टर्नम, ठीक है। स्टर्नम में इनिशियल स्टेजेस में थ्री bones होती हैं जो कि फ्यूज होकर एक बना लेती हैं। स्टर्नम में कितनी bones, एक, लेकिन इनिशियल स्टेज में कितनी होती हैं, तीन, और फ्यूज होकर के कितनी बना लेंगी, एक बना लेंगी, ठीक है। तो जो बेटा देखो, पहले जो सात पेयर हैं, जो फर्स्ट सेवन पेयर हैं, वो आर्टिकुलेट कर रहे हैं वेंट्रल साइड पर। वेंट्रल समझ रहे हो ना बेटा, जो पीछे हमारी पीठ है दैट इज डॉर्सल, जो आगे का साइड है वो वेंट्रल, ठीक है। पीछे यानी कि डॉर्सल साइड पर सभी रिब्स आर्टिकुलेट कर रही होंगी वर्टिब्रल कॉलम के साथ। जो बारह थोरेसिक वर्टिब्री हैं उन सभी एक एक वर्टिब्री से एक रिब इधर एक रिब इधर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्लासिफिकेशन हो गया वेंट्रल साइड के बेस पर। तो जो पहली सात पेयर्स हैं वो वेंट्रल में स्टर्नम से जुड़ रहे हैं बेटा, ठीक है। तो जो फर्स्ट सेवन पेयर्स हैं, फर्स्ट सेवन पेयर्स हैं वो ventrally, ventrally attached to sternum, sternum से जुड़े हैं बेटा, ठीक है। इस और ये दोनों साइड में जुड़े हुए हैं, इसीलिए इनको कहते हैं ट्रू रिब्स। क्या कहते हैं? ट्रू रिब्स, ठीक है। अब जरा सा इधर आ जाओ, अब इधर आ जाओ, देखो अब जो नंबर आठ वाली रिब है वो देखो सातवीं वाली रिब से जुड़ रही है, ठीक है, नौवीं वाली भी सातवीं वाली से जुड़ रही है और दसवीं वाली भी सातवीं वाली से जुड़ती है, ठीक है। सेम चीज इधर आठ वाली ये जुड़ेगी सातवीं वाली से, ये और ये, ठीक है। ये तीनों रिब्स इधर की और इधर की स्टर्नम से डायरेक्टली आर्टिकुलेट नहीं कर रही हैं, बल्कि किससे कर रही हैं बेटा, सेवेंथ नंबर की रिब से, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दो, तो जो पहला जो कितने थ्री पेयर्स हैं, थ्री पेयर्स, ठीक है, थ्री पेयर्स, यानी कि ये थ्री पेयर्स कौन कौन से होंगे, एट्थ, नाइन्थ एंड टेंथ, ठीक है। ये क्या करेंगे, वेंट्रली स्टर्नम से नहीं जुड़कर किससे जुड़ेंगे, सेवेंथ नंबर की रिब से, ठीक है। Do not articulate with, articulate with seventh rib, ठीक है। ये बात हो गई इसकी, इन तीन पेयर्स की। अब आ जाओ बेटा, अब देखो ये जो इलेवेंथ वाली दिख रही है ये इधर से आ रही है, इसके पीछे गई और ये देखो लटकती हुई दिखाई दे रही है। ट्वेल्थ वाली देखो ये, ये लटकती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे ही इधर देखो ये इलेवेंथ वाली ये निकली और इसके पीछे से होकर ये लटकती हुई दिख रही है और ये लटकती हुई दिख रही है। क्या इतना समझ पा रहे हो बेटा? ये ना तो स्टर्नम से जुड़े हैं और ना ही किसी दूसरी रिब से जुड़े हैं वेंट्रल साइड पर, ठीक है। डॉर्सल पर जुड़े होंगे वर्टिब्रल कॉलम से, लेकिन वेंट्रल साइड पर किसी के साथ जुड़े नहीं हैं, तो इसी वजह से इनको कहते हैं फ्लोटिंग रिब्स। आगे की तरफ किसी से नहीं जुड़े, तैर रहे हैं, फ्लोटिंग रिब्स, ठीक है। ये क्या है बेटा, फ्लोटिंग रिब्स हैं। तो ज़रा सा ध्यान दो, जो तुम्हारा पेयर है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, ये डू नॉट आर्टिकुलेट, आर्टिकुलेट करता ही नहीं है ऑन वेंट्रल साइड। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो बेटा? क्या इतनी बात समझ पा रहे हो? ठीक है। और ये बेटा स्टर्नम है आगे, जिससे कि रिब्स जुड़ रहे हैं और बना रहे हैं थोरेसिक बास्केट। स्टर्नम का नंबर एक है, इनिशियल में तीन होते हैं, इनिशियल में तीन होते हैं, फिर हो जाएंगे फ्यूज और बना लेंगे एक, और इसी को बेटा कहते हैं चेस्ट बोन। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो बेटा? क्लियर है सबको? क्लियर है सबको रिब्स के बारे में, स्टर्नम के बारे में, वर्टिब्रल कॉलम के बारे में? ठीक है बेटा।
तो ये था हमारा एक्सियल skeleton. और अगली क्लास में बेटा हम लोग पढ़ेंगे अपेंडिकुलर skeleton, उसी के साथ हम पढ़ेंगे disorders of the locomotion and movement, ठीक है। और इसके साथ हम अपने इस चैप्टर को ख़त्म कर लेंगे और फिर आगे की क्लासेस डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.